नमस्कार, Arise News में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
हरिद्वार के भगवानपुर के अलावलपुर गांव में आज भारतीय किसान यूनियन वर्मा की बैठक को संबोधित करते हुए भारतीय किसान यूनियन वर्मा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भगत सिंह वर्मा ने कहा कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, इसके बावजूद भी केंद्र और प्रदेश सरकार अन्नदाता किसानों की घोर उपेक्षा कर रही है। किसानों को उनकी फसलों का लाभकारी मूल्य तो दूर, लागत मूल्य भी सरकार नहीं दिला पा रही है, जिसके कारण अन्नदाता किसान कर्जबंद होकर आत्महत्या करने को मजबूर है। भगत सिंह वर्मा ने कहा कि कृषि यंत्र, खाद, बीज, कीटनाशक, दवाई, डीजल लगातार महंगे होने के कारण खेती की लागत बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि गन्ना प्रदेश और देश की मुख्य फसल है। गन्ने के उत्पादन पर 525 रुपये कुंतल लागत आ रही है। इस हिसाब से गन्ने का लाभकारी मूल्य कम से कम 600 रुपये कुंटल होना चाहिए।
और यदि मैं गन्ना किसानों की बात करूं तो सबसे ज्यादा दुखी इस प्रदेश के और उत्तराखंड के गन्ना किसान हैं। तो भारतीय किसान यूनियन वर्मा और पश्चिम प्रदेश मुक्ति मोर्चा की मांग है कि गन्ने का लाभकारी मूल्य 600 रुपये क्विंटल घोषित किया जाए। मैं आप लोगों को एक उदाहरण देकर बताऊंगा। 1967 में जब पहली बार चौधरी चरण सिंह जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तो उस समय गन्ने का रेट था 12 रुपये 10 पैसे क्विंटल और प्राइमरी स्कूल के अध्यापकों की तनख्वाह थी 70 रुपये महीना और गेहूं था 76 रुपये क्विंटल, डीजल था 34 पैसे लीटर, सोना था 125 रुपये तोला। तो यदि उन सारी बातों को के हिसाब से लगाया जाए तो अध्यापक की तनख्वाह तो 1000 गुना बढ़ गई। तो उस हिसाब से तो गन्ने का रेट कितना होना चाहिए? 12,100 रुपये क्विंटल। तो कहने का हमारा मतलब है 12,100 रुपये क्विंटल तो संभव नहीं है, इसीलिए हम लोगों ने तो बहुत सोच समझ कर कहा है कि 600 रुपये क्विंटल गन्ना किसानों को गन्ने का लाभकारी मूल्य मिलना चाहिए, क्योंकि गन्ने की लागत परसों ही जोड़ी मैंने 525 रुपये क्विंटल लागत है गन्ने पर।
हरिद्वार से पवित्र गंगाजल लेकर प्रस्थान कर रहे शिव भक्तों को आज रुड़की के गणेशपुर पुल के पास मेयर गौरव गोयल द्वारा जूस व फ्रूटी वितरित की गई। मेयर गौरव गोयल ने कहा कि सभी को भक्ति व श्रद्धा भाव से कांवड़ियों की सेवा करनी चाहिए। शिव भक्तों की सेवा करने से भगवान भोले बहुत प्रसन्न होते हैं। उन्होंने कहा कि शिव की महिमा अपरंपार है और शिव ही सत्य है। इस अवसर पर रजनीश गुप्ता, निखिल सेठी, वरुण जैन, अनूप शर्मा, अवनीश मोदी, नवीन मेहंदीरत्ता, अविनाश त्यागी, नरेश सचदेवा, सार्थक गोयल, तुषार गोयल, इमरान देशभक्त, सुनील राणा, विनीत बिंदास आदि मौजूद रहे। ARISE news के लिए विजेंद्र चौधरी की रिपोर्ट।